Hey everyone, so welcome again to our YouTube channel. तो यार आज की वीडियो के अंदर हम ये सीखने वाले हैं कि हम कैसे अपनी वेबसाइट के अंदर पैरालैक्स इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। आपने काफ़ी जगह पे ये इफेक्ट देखा होगा, काफ़ी सारी वेबसाइट्स के अंदर इस टाइप का इफेक्ट। तो बेसिकली इसे हम पैरालैक्स इफेक्ट कहते हैं और काफ़ी जो बिगनर्स होते हैं उन्हें ये लगता है कि ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड है और इसे हम कैसे अप्लाई करें, राइट। काफ़ी ज़्यादा इश्यू आता है एज अ बिगनर। सो आज आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और मैंने यहाँ पर काफ़ी सिंपल रखा है इसे, मैंने कंप्लीट वेबसाइट नहीं बनाएंगे यहाँ पर, वो हम कभी आगे डेफिनेटली बनाएंगे, बट आज हम सिर्फ यही सीखने वाले हैं बहुत ही सिंपल वे में कि हम पैरालैक्स इफेक्ट कैसे ऐड कर सकते हैं, right. The simplest way to add parallax effect in our website, right. So video काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, so make sure to watch complete video and इसका सोर्स कोड आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सो वहाँ पे जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हो। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप आउटपुट में देख सकते हो, पहले ये एक सेक्शन है जहाँ पे एक बैकग्राउंड इमेज है, काफ़ी प्यारी सी इमेज है, और यहाँ पे कुछ कुछ कंटेंट है। ये हेडिंग है, फिर ये कुछ टेक्स्ट है, पैराग्राफ, एंड उसके बाद एक बटन है और उस पर मैंने होवर इफेक्ट भी ऐड किया हुआ है, राइट। सो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो रीड मोर। सो ये पहला सेक्शन है। अब जैसे ही मैं स्क्रॉल करता हूँ तो ये देखो, तो आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, देखिए ये देखो, जैसे ही मैं स्क्रॉल करूंगा तो जो टेक्स्ट है ना वो तो हमारा चेंज हो रहा है। ये देखो टेक्स्ट तो हमारा ऊपर जा रहा है, लेकिन जो हमारी इमेज है, जो हमारी बैकग्राउंड इमेज है वो फिक्स है। ये देखो बैकग्राउंड इमेज जो है वो मेरी फिक्स है और उसी बैकग्राउंड इमेज के ऊपर जो मेरा सेकंड वाला सेक्शन है वो उस पर आ रहा है, उसके ऊपर आ रहा है, right. So this is called parallax effect and ये देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखो ये इफेक्ट कितना अच्छा लगता है देखने में। सो अभी तो हमने काफ़ी ज़्यादा सिंपल बनाया है तब ये इतना अच्छा लग रहा है। तो सोचो अगर हम इसे और ज़्यादा क्रिएटिव करके बनाएं और अपनी वेबसाइट में ऐड करें तो ये हमारी वेबसाइट कितनी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगी, राइट। सो कुछ इस तरीके का हम बनाने वाले हैं। मैंने तीनों ही जो तीन सेक्शंस मैंने लिए हैं और तीनों में ही मैंने सेम कंटेंट लिखा है अंदर, heading, paragraph and button, and हमने बैकग्राउंड इमेज यूज़ किया है जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड ये काफ़ी अच्छा लग रहा है यार इफेक्ट, राइट। तो चलो यार जल्दी से कोड की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि हम कैसे पैरालैक्स इफेक्ट बना सकते हैं using only HTML and CSS।
सो गाइस, हमने यहाँ पर कर लिया है VS code open और ये बेसिक टेम्पलेट जो है HTML का वो यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है। और अब हम मेन कोड जो है वो करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक डिव क्लास बनाएंगे। सो बेसिकली हम क्या करने वाले हैं, हम 3 सेक्शंस बनाने वाले हैं जिनके अंदर हम कुछ कुछ कंटेंट ऐड करेंगे और बैकग्राउंड इमेज ऐड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक डिव कंटेनर बनाएंगे जिसमें क्लास का नाम मैं दूंगा पैरालेक्स कंटेनर, पैरालेक्स कंटेनर। और इसी डिव के अंदर हम अपने सारे सेक्शंस को ऐड करेंगे, जो भी हम 3 सेक्शंस बनाने वाले हैं उन्हें हम इसमें ऐड करेंगे, राइट। सो अब इसके अंदर हम एक और डिव बनाएंगे जिसका नाम मैं रखूँगा पैरालेक्स सेक्शन और इसमें सेक्शन 1, राइट। और इसे हम एम्प्टी छोड़ने वाले हैं because इसके अंदर हम अपनी जो पैरालेक्स वाली प्रॉपर्टीज़ हैं उन्हें अप्लाई करेंगे यूजिंग CSS, right. सो अभी हम एक और डिव बनाएंगे जिसके अंदर हम बेसिकली अपना कंटेंट डालने वाले हैं सिंपल। सो हम कंटेंट के नाम से ही क्लास बना लेते हैं। अब इसके अंदर हम अपना कंटेंट ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं एक हेडिंग ऐड करूँगा और हेडिंग का हम नाम रख देते हैं सेक्शन 1, सेक्शन 1। और हेडिंग के बाद हम एक पैराग्राफ लिखेंगे और पैराग्राफ के लिए मैं एक काम करता हूँ, उसको डायरेक्ट कॉपी कर लेता हूँ जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो और जल्दी से हो जाए, राइट। सो यहाँ से मैंने कंटेंट उठा लिया है, पैराग्राफ उठा लिया है और इसे मैंने यहाँ पर पेस्ट किया और डन। सो पैराग्राफ यहाँ पे बन चुका है। अब हमको बनानी है एक read more button, right. So हम नीचे आएंगे और मैं यहाँ पर ए टैग का यूज़ करूँगा, लिंक टैग का यूज़ करूँगा बेसिकली, और हम यहाँ पे हैशटैग करेंगे और क्लास बनाएंगे। हम यहाँ पे क्लास का नाम रख दूँगा read more button, right. So class का नाम रख दिया मैंने रीड मोर बटन। अब यहाँ पे मैं टेक्स्ट डाल दूँगा रीड मोर, रीड मोर। तो चलो यार, हमारा पहला सेक्शन कंप्लीट हुआ। पहले हम आउटपुट देखते हैं। So here it is, heading यहाँ पे आ चुकी है और पैराग्राफ भी हमने ऐड कर दिया है एंड बटन भी ऐड कर दिया है। हमको बैकग्राउंड इमेज ऐड करनी है, सो वो हम करेंगे यूजिंग CSS। तो पहले हम जैसा कि हमने यहाँ पर पहला वाला सेक्शन बनाया उसी टाइप से हमें बाकी दो सेक्शंस भी बनाने हैं। सो चलो बाकी दो जो सेक्शंस हैं उनको भी बनाते हैं जल्दी से। सो इसे मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और इसे मैं यहाँ पे करूँगा पेस्ट और एक बार फिर से, और ये हो जाएगा हमारा सेक्शन 2 और ये हो जाएगा हमारा सेक्शन 3 और पैराग्राफ हमारा सेम रहेगा। यहाँ सेक्शन 2 कर देता हूँ और नीचे कर देता हूँ सेक्शन 3। परफेक्ट। सो एक बार आउटपुट देखते हैं।
परफेक्ट। सो यहाँ पे हमारे तीनों सेक्शंस जो हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं और जो भी कंटेंट है वो हमने ऐड कर दिया है। अब हमको बैकग्राउंड इमेज ऐड करनी है और कुछ CSS properties यहाँ पे अप्लाई करनी है। सो वो हम करेंगे यूजिंग CSS। तो चलो चलते हैं CSS के अंदर। तो CSS के अंदर सबसे पहले जो हमारा बॉडी है उसके अंदर हम कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करेंगे, जैसे कि मार्जिन 0, पैडिंग भी 0 और फॉन्ट फैमिली सेट कर लेते हैं। फॉन्ट फैमिली में कर देता हूँ, ये वाली कर लेते हैं, कुछ भी कर सकते हो आप, वो आपकी चॉइस है। और ओवरफ्लो एक्स में कर देता हूँ हिडन। और अब जो हमारा पैरालैक्स कंटेनर है उसके लिए हम CSS करेंगे। सो पैरालैक्स कंटेनर, सो इसमें पोजीशन में कर देता हूँ रिलेटिव, इनहेरिट नहीं, हमको रिलेटिव करना है। सो पोजीशन में कर देता हूँ रिलेटिव, हाइट में सेट कर देता हूँ यहाँ पे 100 VH and overflow में कर देता हूँ हिडन, राइट। चलो आउटपुट देखते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हो सेक्शन 1 यहाँ पे आ रहा है और जो भी हमने प्रॉपर्टीज़ अप्लाई की थी फॉन्ट फैमिली वगैरह एंड पैडिंग वगैरह वो सब यहाँ पे अप्लाई हो चुकी है। और मैंने एक हाइट सेट की थी, वो हाइट भी यहाँ पे सेट हो चुकी है 100 VH, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो सेक्शन 2 सेक्शन 3। अब बस हमें बैकग्राउंड इमेज ऐड करनी है और पैरालैक्स की प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करनी है, राइट। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, बैकग्राउंड में इमेज ऐड कर लेते हैं। तो जो हमारा सेक्शन 1 है, सेक्शन 1, तो इसके अंदर हम बैकग्राउंड इमेज सेट करेंगे। बैकग्राउंड इमेज, सो इसमें मैं URL करके जो भी मेरी इमेज का नाम है BG1 वो यहाँ पे डाल दूँगा। इसी टाइप से मुझे सेक्शन 2 और सेक्शन 3 में भी बैकग्राउंड इमेज सेट करनी है, तो जल्दी से कर लेते हैं। सेक्शन 2 और सेक्शन 2 के अंदर भी हमें बैकग्राउंड इमेज ऐड करनी है, URL और इसके अंदर BG2, right. और इसी टाइप से हम सेक्शन 3 के अंदर भी बैकग्राउंड इमेज ऐड करेंगे, बैकग्राउंड इमेज URL BG3, perfect. तो यहाँ पे इमेज हमने ऐड कर ली है। अब हमें इनके अंदर प्रॉपर्टीज़ भी सेट करनी पड़ेंगी, इनकी हाइट विड्थ हमको देनी पड़ेगी, तो वो भी हम सेट कर लेते हैं। पैरालैक्स सेक्शन, हम कॉमन जो हमने यहाँ पे क्लास बनाई थी पैरालैक्स सेक्शन, ये वाली, इसके अंदर हम ये सारी प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करेंगे, जिससे कि हम एक ही बार प्रॉपर्टी को अप्लाई करें और वो तीनों ही जो हमारी इमेजेस हैं या फिर बोल सकते हैं सेक्शन है उनमें अप्लाई हो जाए, राइट। तो हम पैरालैक्स सेक्शन लेंगे और पोजीशन चेंज करेंगे एब्सोल्यूट, और विड्थ में कर देता हूँ 100%, हाइट भी मैं कर देता हूँ 100%, तो यहाँ पे आप आउटपुट में देख सकते हो हमारी पहली वाली इमेज यहाँ पे आ चुकी है, ये आप देख सकते हो, दूसरी वाली इमेज भी आ चुकी है और तीसरी वाली इमेज भी आ चुकी है। लेकिन यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो इमेजेस हमारी अच्छे से नहीं आ रही हैं। एक उनकी हाइट और विड्थ हमने 100% की है, इसलिए वो उनकी हाइट विड्थ फुल हो चुकी है, बट इमेज हमको अच्छे से शो नहीं हो रही है। तो ये वाली प्रॉपर्टीज़ भी अप्लाई करते हैं। सो यहाँ पे मैं इसके लिए ऐड यूज़ करूँगा बैकग्राउंड अटैचमेंट और इसे मैं कर देता हूँ फिक्स्ड, ठीक है। और बैकग्राउंड पोजीशन में सेट यूज़ करूँगा और इसे मैं कर दूँगा सेंटर। इससे क्या होगा, जो मेरी इमेज होगी वो सेंटर में आ जाएगी। और बैकग्राउंड रिपीट मैं कर देता हूँ नो रिपीट, राइट। और बैकग्राउंड साइज़ प्रॉपर्टी मैं यूज़ करूँगा बैकग्राउंड साइज़, जो कि मैं करूँगा कंटेन नहीं कवर, जैसे कि मेरी पूरी साइज़ में जो एंटायर स्क्रीन है उसमें मेरी इमेज आए, राइट। सो अभी आउटपुट देखते हैं। सो now perfect, जो भी हमारी बैकग्राउंड इमेज है वो यहाँ पर परफेक्टली सेट हो चुकी हैं। अब यहाँ पर आप एक पैरालेक्स इफेक्ट देख सकते हो, पर ये कैसे आया तो चलो देखते हैं। सो मैंने यहाँ पे एक प्रॉपर्टी यूज़ की बैकग्राउंड अटैचमेंट फिक्स्ड। तो अगर मैं एक बार ऐसे कमेंट आउट करूँ और अब मैं आउटपुट देखूँ तो अब आप देखो, अब जैसे कि मैंने नॉर्मल इमेजेस हम ऐड करते हैं वैसे ही यहाँ पे आउटपुट वैसे ही यहाँ पे हमको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हमको अब कोई भी पैरालेक्स इफेक्ट नहीं दिखाई दे रहा है। हमको सिंपल मैं जैसे ही स्क्रॉल करना स्टार्ट करूँगा तो जो मेरी ऊपर वाली इमेज है वो भी यहाँ पे स्क्रॉल हो रही है, वो भी यहाँ पे मूव हो रही है। और उसके बाद सेकंड वाली इमेज आ रही है और यहाँ पे थर्ड वाली जो इमेज है वो आ रही है। सो यहाँ पे ये नॉर्मल जो हम करते हैं वो है, बट अगर मैं यहाँ पर पैरालेक्स इफेक्ट ऐड करना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे एक प्रॉपर्टी का यूज़ करना पड़ेगा जो कि है बैकग्राउंड अटैचमेंट। अब इसका मतलब क्या है, इस प्रॉपर्टी का मतलब है कि जो भी बैकग्राउंड है उसमें जो भी इमेज वगैरह है या फिर टेक्स्ट है जो भी है वो फिक्स हो जाए। फिर इसका मतलब है कि मैं जब भी अपनी विंडो को स्क्रॉल करूँगा तब वो इमेज मेरी फिक्स रहेगी, वो मूव नहीं होगी। और जैसा कि हम आउटपुट में भी देख सकते हैं, अब मैंने यहाँ पर वो उस प्रॉपर्टी को अप्लाई किया हुआ है और जैसे ही मैं अब स्क्रॉल करूँगा तो आप देख सकते हो जो मेरी ऊपर वाली इमेज है वो फिक्स है, वो मूव नहीं हो रही है। बट पहले ऐसा नहीं हो रहा था। अब आप देखो जो मेरी इमेज है वो मूव नहीं हो रही है। अब जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट वाली इमेज थी उसके ऊपर ये सेकंड वाली इमेज आई, जब मैं फिर से करूँगा स्क्रॉल तो सेकंड वाली इमेज फिक्स हो जाएगी और थर्ड वाली इमेज उसके ऊपर आएगी, right. So this is called parallax effect. और पैरालेक्स इफेक्ट हम सिंपल एक ही css property का यूज़ करके अप्लाई कर सकते हैं एंड उस प्रॉपर्टी का नाम है बैकग्राउंड अटैचमेंट।
और जिसके अंदर हमें वैल्यू पास करनी है फिक्स्ड। सो I hope अब आपको ये पता चल गया है कि हमें अगर एक parallax effect ऐड करना है अपने किसी भी वेब पेज या अपनी वेबसाइट के अंदर, वो हम कैसे कर सकते हैं, राइट। उसके लिए हमें इस प्रॉपर्टी का यूज़ करना है और सिंपल हम इसका यूज़ करेंगे और that's it, हमारा काम हो जाएगा, राइट। सो अभी हमने parallax effect यहाँ पे यूज़ कर लिया है। अब हमको बस इसका जो कंटेंट है उसके लिए थोड़ी css लिखनी है, तो वो भी जल्दी से लिख लेते हैं। सो यहाँ पे मैं जो कंटेंट नाम की क्लास थी जिसके अंदर हमारा कंटेंट था सारा, वो मैं यहाँ पर लिखूँगा कंटेंट, और कंटेंट के अंदर हम पहले उसकी पोजीशन को सेट करते हैं। सो पोजीशन हमने यहाँ पे सेट की और जेड इंडेक्स हम दे देते हैं जिससे कि जो हमारा टेक्स्ट है वो हमारी इमेजेस वगैरह के ऊपर शो हो। और पैडिंग सेट कर लेते हैं, यहाँ पे पैडिंग 50 पिक्सल करते हैं और कलर कर लेते हैं हम वाइट। सो आउटपुट देखते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हो अब हमें जो भी हमने कंटेंट यहाँ पे ऐड किया था वो हमें शो होने लगा है। अब बेसिकली हमें इसे सेंटर करना है और थोड़ी बहुत css properties और अप्लाई करनी है, तो वो भी कर लेते हैं जल्दी से। सो यहाँ पे मैं सबसे पहले टेक्स्ट अलाइन का यूज़ करूँगा, टेक्स्ट अलाइन, जिससे कि हम जो हमारा कंटेंट है उसे सेंटर में कर पाएँ। तो टेक्स्ट अलाइन सेंटर। सो यहाँ पे हमारा जो कंटेंट है वो सेंटर में आ चुका है। और अब जो हमारी हेडिंग 1 है, H1 है, उसका साइज़ हम चेंज करते हैं। सो इसका फॉन्ट साइज़ मैं कर देता हूँ 3 em और मार्जिन बॉटम में कर देता हूँ 20 पिक्सल। सो आप देख सकते हो इसका साइज़ अब बढ़ चुका है। और ऐसे ही जो मेरा पैराग्राफ है उसका भी मैं फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। तो इसका फ़ॉन्ट साइज़ मैं कर देता हूँ 1.5 em। सो यहाँ पे हमारा पैराग्राफ भी ऑल सेट। इसके बाद जो मेरी रीड मोर बटन है उसके लिए css लिखते हैं। सो यहाँ लिखूँगा मैं read more button, right. So सबसे पहले हम डिस्प्ले चेंज करते हैं। सो डिस्प्ले में कर देता हूँ इनलाइन ब्लॉक और पैडिंग देते हैं इसे। सो पैडिंग में दे देता हूँ 10 पिक्सल और 20 पिक्सल। इसके बाद मार्जिन टॉप चेंज करते हैं और 20 पिक्सल। और इसके बाद बैकग्राउंड कलर भी चेंज करते हैं। सो बैकग्राउंड कलर मैं कर देता हूँ #F3EEE और A, perfect. और कलर में यहाँ सेट कर देता हूँ ब्लैक और टेक्स्ट डेकोरेशन कर देते हैं none because this is a link. So text decoration कर देते हैं नन।
एंड बॉर्डर रेडियस भी थोड़ी सी सेट करते हैं जिससे थोड़ा बटन अच्छा लगे, लुक अच्छा आए उसका। सो ये मैं 10 पिक्सल कर देता हूँ और ट्रांजिशन सेट कर देते हैं। सो मैं बैकग्राउंड कलर जो है उसमें मेरा ट्रांजिशन ऐड करूँगा और जो कि होगा 0.3s का, राइट। चलो आउटपुट देखते हैं। Perfect perfect. सो बटन आप यहाँ पे देख सकते हो अब काफ़ी अच्छी लग रही है, रीड मोर बटन। सो इसमें होवर इफेक्ट भी हम ऐड कर लेते हैं। सो चलो होवर इफेक्ट ऐड करते हैं। सो यहाँ पे होवर इफेक्ट के लिए मैं इसको ऊपर से कॉपी कर लेता हूँ, क्लास का नेम, और यहाँ पे मैं होवर इफेक्ट लिखूँगा, होवर होवर, और इसके अंदर बैकग्राउंड कलर चेंज करेंगे पहले। सो ये मैं कर देता हूँ 555 और कलर भी चेंज करेंगे। सो कलर मैं ये वाला रखता हूँ। चलो आउटपुट देखते हैं। सो मैं जैसे ही रीड मोर पे होवर करूँगा आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा टेक्स्ट कलर चेंज हो रहा है और बैकग्राउंड कलर भी चेंज हो रहा है और ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। हम चाहे तो इसमें कोई और कलर भी ऐड कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। आज की वीडियो में मेरा मेन मोटिव यही था कि आपको ये पता चले कि पैरालैक्स इफेक्ट की how to add parallax effect in a website, right. And I hope आपको वो पता चल गया है। अब आपसे कोई पूछे कि यार पैरालैक्स वेबसाइट बनानी है तो कैसे बनाते हैं बताओ, तो आप उन्हें बता सकते हो कि पैरालैक्स वेबसाइट कैसे बनती है और हम पैरालैक्स इफेक्ट को कैसे यूज़ करते हैं। सो उसके लिए सिंपल आपको ये वाली प्रॉपर्टी यूज़ करनी है, बैकग्राउंड अटैचमेंट फिक्स्ड। इसमें आप और भी काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हो, बट एक बेसिक जो पैरालैक्स इफेक्ट ऐड करने का रूल होता है वो मैंने आपको बता दिया है। अब इसमें हम और भी चीज़ें ऐड करेंगे। अगर आप चाहते हो मैं एक फुल फ्लेज्ड पैरालैक्स वेबसाइट बनाऊं तो आप कमेंट करके बता सकते हो। मैं डेफिनेटली ऐसी एक वीडियो लेके आऊँगा एंड डेफिनेटली आपको उससे भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। सो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। I hope you guys like this video and इसका सोर्स कोड आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप इसे यूज़ कर सकते हो। And that's it guys, I hope you guys like this video. So make sure to hit the like button and subscribe to our channel for more such amazing videos. See you guys in the next video. Till then, keep learning and keep growing. Thank you.